मित्रों नमस्कार, मैं Dr Shyam Laddha, संचालक Jeevan Raksha First-Aid and Resuscitation training Institute Nagpur. मेरा पिछला वीडियो जो था वो mucormycosis, जो ब्लैक फंगस के नाम से ज़्यादा प्रचलित है, इस पर मैंने बनाया था। आप लोगों ने उसे देखा, सराहा। मित्रों, उस वीडियो में मैंने ब्लैक फंगस की जानकारी के साथ ऑक्सीजन का इस्तेमाल, ऑक्सीजन कैसे देना चाहिए, ऑक्सीजन देते समय क्या दक्षता लेनी चाहिए, इसका प्रात्यक्षिक भी मैंने आपको दिखाया था। आज का मेरा जो वीडियो है वो है sleeper cell agents. मित्रों, आप भली भांति जानते हो कि हमारे देश की और चीन और पाकिस्तान की सदियों से दुश्मनी चल रही है और इस दुश्मनी का नतीजा चाइना ने हमें दिखाया कोरोना इस आतंक के साथ। कोरोना ने न केवल हिंदुस्तान में आतंक मचाया, इसने पूरे विश्व को अपने चपेट में ले लिया है और देखते-देखते इस आतंकवादी के sleeper cell agents हमारे पूरे देश में, हमारे समाज में, हमारे इर्द गिर्द फैले हुए हैं। अब आप कहोगे कि ये sleeper cell agents कौन हैं, इन्हें हम कैसे पहचानें? तो मैं बहुत ही संक्षिप्त में इनका परिचय देने जा रहा हूँ। मित्रों, ये sleeper cell agents वो है जो मास्क का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, बगैर मास्क से समाज में घूम रहे हैं। ये वो है जो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं। ये वो है जो समाज में रहकर, हमारे ही बीच रहकर हमारी जान ले रहे हैं। ये कोरोना इस आतंकवादी के साथी है। ये वो sleeper cell agent है जो समाज में नकली दवाइयाँ बना रहे हैं। कुछ हफ्तों पहले रेमडेसिविर और कई दवाइयों की जो समाज में एक कमी हो गई थी, लोग तड़प रहे थे, मर रहे थे इन दवाइयों के लिए, तब इन लोगों ने, इन देशद्रोहियों ने नकली दवाइयाँ बनाई। इन देशद्रोहियों ने इन दवाइयों की तस्करी की आपको गिद्ध मालूम है, गिद्ध। गिद्ध ये ऐसा जानवर है जो मरे हुए जानवर या मरे हुए इंसान को नोच नोच के अपना पेट भरता है। ये sleeper cell agents, ये आतंकवादी जिंदा इंसान को नोच नोच कर अपनी तिजोरी भरते हैं। मित्रों, ये चाइना ने तो दुश्मनी निकाली है, लेकिन ये हमारे बीच रहने वाले, हम जिन्हें अपना कहते हैं, ये क्या कर रहे हैं? ये किस जन्म की दुश्मनी निकाल रहे हैं हमसे? इनकी आत्मा मर चुकी है। इनका जन्म ही इसलिए हुआ है कि ये समाज में आए और हमारे अज्ञान का और हमारे मजबूरी का फायदा उठाए। बचो इनसे। अब मैं आपको सैनिटाइज़र के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ। सैनिटाइज़र समाज में कई प्रकार के हैं। जब से कोरोना का ये प्रॉब्लम शुरू हुआ है तो वो समाज का एक वर्ग जो हरदम समाज के मजबूरी का और अज्ञान का फ़ायदा उठाता है, उसने एक डुप्लीकेट नीले कलर का द्रव पदार्थ बनाना शुरू कर दिया है। ये डुप्लीकेट सैनिटाइज़र है। इस सैनिटाइज़र के बजाय अगर हम हैंड वॉश ले, लिक्विड सोप का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। हर शहर में नुक्कड़ पर, चौक पर, गांव में लोग दुकान लगाकर बैठे हुए हैं, कपड़े के मास्क और इस तरीके का एक नीला पानी लेकर। वो लोग तो अपनी उपजीविका चलाने के लिए कर रहे हैं, लेकिन ये जो बनाने वाले लोग हैं, इसको मैन्युफैक्चर करने वाले जो लोग हैं, वो लोग अपनी तिजोरी भर रहे हैं। अगर सैनिटाइज़र यूज़ करना है तो प्रूड वाला सैनिटाइज़र यूज़ करें। मगर प्रूड सैनिटाइज़र कौन सा है? तो वो है अस्पतालों में जो यूज़ होता है, डॉक्टर्स जो यूज़ करते हैं, सर्जन जो यूज़ करते हैं, तो वो सैनिटाइज़र को इस्तेमाल करें। ये वो सैनिटाइज़र है और ऐसे कई होंगे, मैं किसी एक सैनिटाइज़र की ऐड नहीं कर रहा हूँ। तो हमें ध्यान रखना है, सैनिटाइज़र वही यूज़ करें जो डॉक्टर्स और अस्पताल में यूज़ होता है। चार बातों का ध्यान रखें दोस्तों। सबसे पहले surgical mask, surgical mask, face shield. दूसरा सोशल डिस्टेंसिंग, तीसरी बात हैंड वॉश, और चौथी चीज जो है वो है फोमाइट्स। फोमाइट्स से बचे। अब फोमाइट्स क्या है, इस पर मेरी एक वीडियो बन चुकी है ऑलरेडी, आप लोगों ने देखी होगी, अगर नहीं देखी होगी तो ज़रूर देखिएगा। इन चार बातों की दक्षता कोविड और ब्लैक फंगस जैसे प्रॉब्लम से हमें मिले सुरक्षितता। मित्रों, आज का अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो ज़रूर इसे लाइक करिए, JEEVAN SURAKSHA चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे जनजागृति वाले समाज उपयोगी वीडियोस मैं आप तक पहुंचाते रहूँगा और डरिएगा मत। Thank you very much.